हाय गाइस, मैंने बोला था ना, मैंने बोला था ना मैडम का आएगा भाषणबाजी वाला व्लॉग। <laughs> मैडम का व्लॉग जो है ट्रेंड में आ गया है, बारह नंबर पे जो है ट्रेंड कर रहा है अभी जब मैं ये पॉडकास्ट रिकॉर्ड कर रही हूँ तब। <laughs> वाह मैडम वाह, वाह पिंकी पीआर वाह। अच्छा सो मैडम गई थी जियो मॉल दोनों बेबी बॉयज़ के साथ, बड़े बेबी बॉय के साथ और छोटे बेबी बॉय के साथ। अभी वो बेबी बॉय ही लग रहा है, जब से हेयर कट हुआ है तब से ऐसा ही लग रहा है कि मैडम का बड़ा बेटा हो। <laughs> और वो मैडम की जो जोला छाप सूट रहे थे, हाँ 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 माँ बेटे ही लगते लग। अच्छा हाँ, इसको ऐसा लगता है कि ये ब्लॉग बनाकर कोई एहसान कर रही है। बैकग्राउंड में इतना नॉइस है, इतना नॉइस है, फिर भी मुझे यहाँ से जो है लेना है, अपना ब्लॉग का स्टार्ट यहाँ से करना है। <laughs> आपको तो पता ही होगा मैं चाय पीती हूँ। अरे नहीं पता हमें भाई, जियो मॉल की तुम चाय पीते हो क्या करो, हमको क्या पता। हाँ, और हम क्यों पता करें कि तुम चाय पियो कि coffee पियो कि क्या पियो भाई, कुछ भी। ये तो अपने में ही रहती है। वो मेहंदी लगाने वाली बोलती है आप भी लगवा लो, तो बोलती है उसने बोला कि मैडम आप भी लगा लो। अरे उसने कब मैडम बोला था, झूठी कुछ भी। और अब इन दोनों ने नया शुरू किया, जैसे बालों पे करती है ना कि नाइन टू फाइव वाला फील लेने के लिए हर रोज़ मॉल पहुंच जाती है। अब ये दोनों सेलिब्रिटीज़ है तो ये जियो मॉल जाते हैं, भालू अपी जो है वो ओबरा इन्फिनिटी जाती है, क्योंकि फ्रेंड्स हम तो इन्फ्लुएंसर है, फ्रेंड्स हम जो है अपर मिडिल क्लास है, भाई भाभी रिच है, तो वो वहाँ पे जाते हैं फ्रेंड्स। तो ये लोग भी जो है ना हर दूसरे दिन जियो मॉल पहुंच जाते हैं वो फील लेने के लिए नाइन टू फाइव वाला, ताकि उनको दोनों का फील आए कि कुछ ना कुछ कर रहे हैं, मतलब जॉब टाइप कर रहे हैं, ऐसा फील लेने के लिए वो जियो मॉल पहुंच जाते हैं। अच्छा एक और बात मुझे समझ नहीं आती कि ये जो ब्रांडेड कपड़े रहते हैं स्पेशली बच्चों के, हमारे तो ठीक है कि भाई हम पहन के बार बार पहन के वसूल कर सकते हैं, बच्चों के सीन में कैसा रहता है, इतने छोटे बच्चे तो वो बड़े होते रहते हैं ना, मतलब एक साल का फिर उसके बाद दो साल का, तो वो उसको भाई आएंगे ही नहीं कपड़े। तो ये क्या तर्क बनता है इतने महंगे कपड़े लेने का, चाहे कोई भी लेते हो भाई, ये कोई तर्क ही नहीं बनता है। बारह पंद्रह हज़ार के तुम कपड़े लोगे जो कि तीन चार महीने बाद उसको आएंगे ही नहीं, तो ये तो फिजूल खर्ची है। लेकिन इनको लगता है कि भाई ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं ब्रांडेड कपड़े बच्चों के लिए लेकर, कुछ भी। अच्छा जी, अब जो है मक्खी मम्मा आ गई है पुणे से। मक्खी मैडम बोलती है कि मम्मी जो है वो पुणे चली गई थी क्योंकि उन्होंने बोला था कि यहाँ पे अकेली वो बोर हो जाएगी, क्योंकि जनाब मैडम गए थे मैसूर, ठीक है, मैसूर गए थे और बेंगलोर वगैरह गए थे जो आदिवासी ऑयल प्रमोट करने तब। अच्छा, एक तरफ ये लोग बोलते हैं कि हमारा आपस में बहुत प्यार है, हमारे जितना तो कोई नहीं होगा, फलाना ढिमकाना। दूसरी तरफ उसकी मम्मी अकेली कैसे पड़ जाएगी, वहाँ पे तो शर्मिली जी एंड सिस्टर्स है, भालू ये सब है, तो अकेली कैसे पड़ जाएगी। हकीकत तो यही है कि जो ऑन कैमरा जो चुम्मी चाटी अम्मी जान करती है ना, सब कुछ भी नहीं है। ऑफ कैमरा इन लोगों की थोड़ी सी भी बनती नहीं है, स्पेशली शर्मिली जी एंड मक्खी मामा, इन दोनों की बनती ही नहीं है। सबसे बड़ा रीज़न यही है कि शर्मिली जी जो है उनको ये अच्छा लगता है कि दामाद जो है घर जमाई बनकर आ जाए, दुम मिलाते चले बेटी के पीछे। लेकिन बेटा अगर अपने सास ससुर को थोड़ा बहुत पूछ रहा है, स्पेशली सास को, तो शर्मिली जी को थोड़ा सा भी अच्छा नहीं लगता ये सब चीज़ें। बड़ी आंखें इधर उधर मन मटकाती रहती शर्मिली जी, ऐसा कर करके बार बार दिख दिख के।
ना गोल गोल आके घुमा घुमा करके देख रहे हो, हमें पता नहीं इतना क्या जरूरत है, इतना यहाँ पे रूम लेके आओ, क्या जरूरत है भाई। बेटी के ससुराल में कौन रहता है? हमारे यहाँ घर रिवाज है कि घर जमाई बने ना का, बेटी जो है उसके ससुराल में नहीं जाते मायके वाले, ना ही बेटी को जाने देते, पता नहीं क्यों आ गई। हम सानू भी बदल गए आजकल, देख रहे हैं। अच्छा तो नहीं लगा, क्या करें अभी। अब सानू को जब से बेटा हो गया बड़ा बदल गया है। पहले तो अम्मी अम्मी करता था, अपनी बीवी को भाव नहीं देता था, अब जब से बेटा हो गया बाप बना तब से थोड़ा बदल गया हम सानू, हमारे नहीं चल पाती है कुछ भी। और एक तरफ हमारी निकम्मी बेटी है जो कि हमेशा जो है आती है, वो करती रहती है, सब बगाड़ती रहती है, तो सानू ने थोड़ा कम ही कर दिया। अब क्या करे भाई, अब दुख है, अब किसी को सुना भी नहीं सकते क्योंकि हमारी बनती नहीं मौदा हमें भी किसी से, किसी से अच्छे रिश्ते ही नहीं है जिसको हम सुना सके अपने दिल की बात, इसलिए अपने बहनों को रखते हैं जो हमारे रेफ्यूजी रेफ्यूजी बोलते हैं, भाई रेफ्यूजी नहीं है वो, हम हमारे दिल जो है, हमारे दिल की बात वही सुनने वाले हैं। तो अम्मी अम्मी का दिल ही जानता है अम्मी के दिल पे क्या बैठती है बच्चों। अब हमारे साथ हो रहा है तो हमें बुरा लग रहा है, हमने जो किया था सो किया था, अब हमें अपना कर्म का फल मिला तो हम क्या करें। अच्छा नहीं लग रहा, मीठा नहीं लग रहा कर्म का फल। आ, आ, आम जो होते हैं वो अच्छे लगते हैं, लेकिन ये कर्म फल अच्छे नहीं लग रहे। चलते बच्चों तो चूड़ियाँ लेने जहाँ। अच्छा इनको छोड़ो शर्मिली जी को, भाई मुझे एक चीज़ देख के बड़ी खुशी हुई कि उस घर में उस बच्चे के साथ बिना स्वार्थ का किसी का अगर रिश्ता है तो उसकी नानी का है, है ना। उसकी नानी आई, इतने सारे कपड़े अपने नाती के लिए लाई, अपनी बेटी के लिए भले ना लाई लेकिन नाती के लिए लाई, क्योंकि वो जो होता है ना, ये लोग चिल्ला चिल्ला कर बोलते हैं कि हमारा बॉन्ड है, हमारा प्यार है, जेन्युइन है वगैरह ढिमकाना, भाई वो सब चिल्ला के बताने वाली चीज़ें नहीं होती, दिख जाती है। तो वो जो है ना उसकी आंखों में दिखता है, उनकी बॉडी लैंग्वेज से दिखता है। और दूसरा वो बच्चे जो है ना, बच्चे कैसे होते हैं, एकदम छोटे बच्चे, बच्चे उन्हीं के पास ज़्यादा जाना पसंद करते हैं जहाँ से उनको माँ वाली वार्मथ फील आए, है ना, कि भाई जिनके स्पर्श से उसको माँ वाला स्पर्श फील हो उन्हीं के साथ ज़्यादा वो बच्चे जो है खेलते हैं या तो उनके पास जाना पसंद करते हैं। तो बच्चा जब अपनी नानी को देखता है बड़ा खुश हो जाता है। उसका मतलब यही है कि भाई वो जेन्युइनली वो बच्चे से बहुत ज़्यादा प्यार करती है। और वो इतने सारे कपड़े लाई थी क्योंकि उसको अपने नाती से प्यार है। दूसरी तरफ जो है हमारी प्यारी शर्मिली जी है, जो कि बहुत ज़्यादा मैडम को जब you know baby नहीं हुआ था तब बोलती रहती थी बात, दादी बन जाए, दादी बन जाए, बस पोता आ जाए, दादी बनना है बस। लेकिन जैसे दादी बनी है तब से दिखती नहीं है। अब शुरू शुरू में तो क्या था, हम ये भी बोल सकते थे कि बच्चा नहीं खेलने जाता, लेकिन अब तो जाता भी है भाई, बच्चा वहाँ पे खेलता ही है। ये लोग तो जैसे स्पेशली भालू अप्पी ऐसे इग्नोर करती है कि वहाँ पे कोई है ही नहीं, एक बार दिखा दिया खेलते बस। तो शर्मिली जी भी जो है सिंहासन पे बैठी रहती है, उसको जो है बाजा या तो पेटी खिलाएगी या तो नान पिज्ज़ा खिलाएंगे, लेकिन वो अपने सिंहासन से हिलेंगी नहीं कभी भी। ये बच्चा एक साल का होने का है, शर्मिली जी को मजाल है उसको मालिश करती हो, उसके नाखून काट रही हो या तो उसको कुछ खिलाते हुए दिख जाए। ऐसा तो नहीं है कि भाई वो ज़बरदस्ती तुम्हें मना कर देगी, नहीं नहीं ऐसा मत करो, खेलने भी आते तुम खिला पिला सकते हो उसको बच्चे को ना। एक बार भालू भी दिख गई लेकिन शर्मिली नहीं देखी। इतना सेल्फ ऑब्सेस दादी मैंने आज तक कहीं पे भी नहीं देखी भाई।
बेगम जान बनकर जो है दोनों हाथ में दोनों पैरों में मेहंदी लगवा रहे हैं, लेकिन जो पोता है उसके लिए एक जोड़ी कपड़े लाने की उनको जो है समझ नहीं है, अकल नहीं, मतलब इतने बड़े हैं। अच्छा वो भालू अपने ब्लॉग में ऐसे दिखाएंगे ना जैसे अम्मी बहुत बेचारी है, अम्मी को भाई सूट लेने नहीं लेकर गया वगैरह वगैरह। भाई भाभी पैसा तो देते ही होंगे, ऐसा तो ज़रूरी नहीं कि हर बार भाई वो लेके जाए, इतने तो दिलाते हैं। अब कुछ टाइम पहले ही जो है भाभी उसकी गई थी कलेक्शन पे, जहाँ पे एक एक जोड़ी सूट दिलाए थे, तो वो भी पहन सकते हैं। ऐसा तो है नहीं कि भाई तुम जाओ और बार बार जो है वहाँ जाओ खरीद कर लाओ। भाई होते भी ये सूट तो कितने सारे इनके पास होंगे जो जिनको कभी पहना ही नहीं गया, तो पहन लो भाई। और दूसरी बात कि भाई तुम भी जो है अब अच्छा खासा कमा रही हो, तो अगर तुम बोलती हो बेटी बेटा बराबर होता है, तो अगर तुम दिला रही हो तो उसमें कोई जताने वाली बात नहीं होती है। उसने भाई खूब किया, अब तुम्हारी बारी है, तुम भी करो, तुम भी कमा रही हो, है ना। तो अगर दिला भी दी तो क्या बुरी बात होगी। अब भालू भी देखना अपने ब्लॉग में दिखाएगी ऐसा करके कि फ्रेंड्स हम जो है बेचारी अम्मी को लेकर गए हैं और एंड में इसको सूट लाने जाना है ताकि भाई भाभी इसके बुरे लगे और सब बोले कि देखो जनाब लेकर नहीं गए। तो ये चालू बड़ी चालू औरत है, बड़ी चालाक औरत है भाई। अच्छा तो मैं ये बोल रही थी कि ना चालू को कुछ लेना देना है ना शर्मीली को, है ना, बच्चे से। ठीक है मैडम के साथ तो उसने जैसे भी है, वो तो पागल औरत है मैडम एक नंबर की, ठीक है डोरमेट ही है, मैं उसको बोलती हूँ कि वो ऐसा ऐसा बोलती है, हाँ, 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 अम्मी जो है उसने मम्मी से भी ज़्यादा मुझे प्यार दिया ना, घंटा प्यार दिया तुम्हें मम्मी से भी ज़्यादा। बेर मिनिमम चीज़ों को उसको लगता है कि कोई अगर बेर मिनिमम भी कर दे ना, वो एक टोपी लाई थी शर्मीली वो बच्चे के लिए मेले में से बीस पच्चीस रुपए की रहेगी, तो उसने चार पांच बार जो है बच्चे को ओढ़ाई कि अम्मी लाई है ऐसा करके। तो अगर वो जनाब उसको जो पैसे देते उसमें से सेविंग करके बच्चे को एक जोड़ी कपड़ा अगर त्योहार होता है तब दिला देती थी। हाँ वो कमाती नहीं है लेकिन उसको पैसे तो मिलते हैं ना, जनाब देते हैं हर महीने, तो उसमें से अगर खाली वो पाँच सौ हज़ार रुपये का भी एक जोड़ी कपड़ा दिला देता तो कितना अच्छा लगता। अरे फिर वो तो ना पंद्रह मिनट जब भाषणबाजी करती थी, ऑब्वियस सी बात है बहुत अच्छा लगता है जब जो है अम्मी ये सिलाई, वो इतना खुश हो गया, बहुत पसंद आया, बहुत अच्छा था। और ज्ञान भी करेगी कि अम्मी जो है इतनी स्पेशल है, अम्मी इतना प्यार करती है वगैरह वगैरह। अपनी माँ को अप्रिशिएट नहीं करेगी, लेकिन अम्मी के तो भाई गुणगान गाने लगती थी अगर लाती थी तो। लेकिन अम्मी जो है वो इतनी सेल्फ ऑब्सेस्ड है कि उसको ये सब सोचने का टाइम ही नहीं होता है। वो अपने सिंहासन बै-, पर बैठ के जो है पेटी खाला को हुक्म देने में ही बिजी है भाई। उसकी उतनी ही दुनिया है ना, उसको पोते से लेना देना, ना बहू से, ना बेटे से, बेटे से तो है क्योंकि बेटे से ज़रूरत होती है, ना खुद के पति से कि भाई कैसे है कैसे नहीं, कभी उनके पास बैठो एक दो घंटे, कुछ नहीं, बस वो अपनी दुनिया में मस्त रहती है। खूब जो है दुल्हन की तरह सजेगी, मेहंदी लगाएगी और आराम से राजगद्दी पे बैठेगी। भाई ये अलग ही लेवल की सेल्फ ऑब्सेशन है शर्मिली जी के अंदर। और घबराहट क्वीन बेटी जो कि एक रियलिटी को शो के स्टेज पर जाकर बोलती है कि भाई ने बाप का फ़र्ज़ निभाया वगैरह वगैरह। तो भाई के इधर, इकलौते भाई के इधर इकलौता बच्चा है उसका, तो उसको कुछ नहीं ईद पे दोगी? त्योहार है, उस बच्चे के लिए कुछ नहीं लिया। ठीक है, भाभी बुरी, भाई बुरा, सब बुरे। हाँ, क्योंकि अभी तो खाली गुटका किंग ही अच्छा है, गुटका किंग ही जो है उसके बिना ये रह रह नहीं पाती थी, गुटका किंग जो है वो तारणहार है, अगर वो नहीं होता तो क्या होता वगैरह वगैरह। चलो भाई भाभी बुरे, लेकिन वो बच्चा जो है, भाई ने बाप का फर्ज निभाया तो तुम्हारी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं बनती उस बच्चे के प्रति। चलो वो तो है उसके माँ बाप कैपेबल, बट अगर फेस्टिवल है, त्योहार है, वो बच्चे को एक जोड़ी कपड़े भी नहीं दिलाए तुमने, तो कितनी शर्म की बात है कि जिस भाई भाभी ने इसका करियर बनाया है। किसी ने कमेंट सेक्शन में लिखा था कि मैडम आप ऐसा मत बोलो, उसने अपने खुद के दम पे किया है। बहन, फेस वैल्यू नाम की एक चीज़ होती है, पता है, यूट्यूब पर या तो इंस्टाग्राम पर भी इस घबराहट क्वीन को कौन देखता अगर वो जनाब की बहन नहीं होती और मैडम की जो है ननद नहीं होती। इसकी पूरी आइडेंटिटी जनाब मैडम की आज भी आर्टिकल छपते हैं ना तो जनाब की बहन है ना, जनाब की बहन के नाम से छपते, इसके खुद के नाम से नहीं छपते हैं। तो इसकी जो आइडेंटिटी बनी है वो भाई भाभी के जो है बदौलत बनी है। भाई भाभी के ने एक वक्त पे स्ट्रगल किया था, उनको फेम मिला था एक शो की वजह से। अब उस फेम का फायदा उन दोनों से ज़्यादा उठाया भालू अप्पी ने, अपना ब्लॉग चैनल बनाया और उन दोनों ने उस टाइम पे एकदम बिना किसी स्वार्थ के पे फुल सपोर्ट किया था। जनाब जो है उसने उसको कैमरा भी गिफ्ट करा था और लैपटॉप भी, ताकि वो बेहतरीन वीडियोस बना पाए, है ना, वीडियो अच्छे से एडिट कर पाए और अच्छे से वीडियो को रिकॉर्ड भी कर पाए, शूट भी करे। तो ये आज तक इसने खुद से कैमरा नहीं लिया, जनाब का गिफ्ट किया हुआ है, है ना। तो अगर ये कोई नहीं होती, इसको इसकी कोई फेस वैल्यू ही नहीं होती, ना ही जनाब मैडम जो है इसकी ये बहन होती, और अगर ये यूट्यूब पे वीडियोस बनाती तो वो वही करोड़ों लोग जो कि आज भी प्रयास करें उनका चैनल हिट नहीं हो पाया, उन्हीं के लिस्ट में होती, क्योंकि दिखाने के लिए कोई स्किल भी नहीं है ना। अगर कोई अच्छा पेंटर हो, पेंटिंग दिखा रहा है तो भी वो चल जाएगा। अगर किसी को जो है सिलाई कढ़ाई आती है तो ऐसे भी चैनल पे मिलियंस ऑफ सब्सक्राइबर्स होते हैं। किसी को मेहंदी लगानी आती है तो वो अपने जो है भाई वो दिखाता है। किसी को अच्छी कुकिंग आती है तो उसने कुकिंग का चैनल बना दिया। अब जितनी भी मैंने स्किल गिनाई है उसमें से कुछ इसको आता है, कुछ नहीं आता। तो ये आती तो करती तो करती क्या, कौन इसकी घबराहटें देखता था। इसने बहुत बड़ा मास्टर स्ट्रोक प्ले किया। कैसे मैं आपको बताती हूँ। शुरू शुरू में इसने अपने बारे में बहुत कम दिखाया। शुरू शुरू में इसने फोकस क्या किया, भाई भाभी को दिखाना। कोई इसको क्यों देखने आता, सबको देखनी थी वो रिसेंटली कन्वर्ट हुई मुस्लिम धर्म में आई एक टीवी एक्ट्रेस, और कोविड के टाइम पे सब फ्री थे कि भाई उसको सबको ये देखना था कि टीवी एक्टर्स कैसे रहते हैं। और भाई मैं हकीकत तो यही है, देखो भाई सुनने में बुरी लगे, सबको यही देखना था कि भाई वो हिंदू लड़की जो मुस्लिम बनी है वो कैसे रहती है, है ना। तो सबको देखना था भाई और भाभी को, इसको किसी को नहीं देखना था। धीरे धीरे इसने क्या किया, धीरे धीरे इंट्रोड्यूस किया नए कैरेक्टर्स को, पिज्ज़ा, नान खालाए। तो जो फिर एक फैमिली ब्लॉगर्स होते हैं ना कि भाई वो फैमिली को दिखा रहा है, तो सबको इंटरेस्ट आने लगा क्योंकि वो बच्चे इन्वॉल्व थे उसमें, पिज्ज़ा और नान बच्चों को भी देखना था सबको, जिस वजह से इसके व्लॉग्स चलने लगे। हाँ, लेकिन भाई भाभी एक साल हो गया तब तक इसके व्लॉग में रेगुलरली आते थे, बजाय उनके चैनल बन गए थे फिर भी आते थे। वो तो फिर इसकी जब से शादी हुई है ना तब से इसने एक भाई भाभी से डिस्टेंस मेंटेन कर लिया, ऐसा दिख रहा है। इसको ऐसा लगता है कि अब मेरा काम हो गया, अब इन दोनों की मुझे क्या ज़रूरत, अब तो मैं पैसा कमा रही हूँ, मेरा घर हो गया, गाड़ी है, अब इन दोनों की मुझे कोई ज़रूरत है नहीं। तो किसी को भी मुझे लगता है कि वो मैडम ने जो भाषण दिया ना हंड्रेड परसेंट गलत भी नहीं है वो और हंड्रेड परसेंट सही भी नहीं है। सबसे पहली बात तो आप ये बोल रहे हो कि भाई वो आ, उसने बोला था, स्पीच दी थी कि वो पिता समान है। देखो पिता समान होना और पिता होना अलग बात होती है। वो सबसे बड़ी डिसरिस्पेक्ट होगी भालू के पिताजी की। भालू को तो छोड़ो जैसी भी है, लेकिन वो सबसे बड़ी डिसरिस्पेक्ट किया आपने उसके फादर की। अभी भी वो जिंदा है फिर भी आप ये बोल रही हो कि वो तो ये है वो है वो बोल रही। अरे भाई आप कौन होती हो? अगर ऐसा ही है तो वो बोलेगी ना father's day के मौके पे, या तो जनाब बोले तो भी समझ आता है कि भाई जनाब ने बोला तो समझ आता है, तुम भाई क्यों ये भाषणबाजी कर रहे हो, पिता समान ये वो वो फलाना ढिमकाना। और दूसरी बात, तुमने खुद के पिता को अप्रिशिएट नहीं किया किसी भी चीज़ के लिए कि भाई तुम्हें इतना सपोर्ट किया, तुम्हारे हर फैसले में उन्होंने साथ दिया। ठीक है भाई चलो जो भी उन दोनों पति पत्नी का आपस में नहीं बना, जो भी, तुमने तो उनको तब भी जलील किया था जब तुम खुद माँ बनने वाली थी कि मुझे डार्क पेजेस देखे, मैंने ये देखा है वो देखा है वगैरह वगैरह। तुमने तो तभी भी नहीं बख्शा था उनको, जबकि उन्होंने तो तुम्हारे हर एक गलत सही फैसले में साथ दिया। तुमने भाई कैबिन क्रू बनना था तो उन्होंने भाई वहाँ पे भी वो ठीक है कि तुम्हारी मर्जी, तुम्हें एक्ट्रेस बनना था वो भी तुम्हारी मर्जी, तुमने पहली शादी लव मैरिज की वो वहाँ पे भी तुम्हारा साथ दिया, तुम तब क्रिश्चियन बन गई कोई बात नहीं है। फिर तुमने वो शादी तोड़कर दूसरी करी, तुम मुस्लिम बन गई कन्वर्ट होकर, कोई बात नहीं, वहाँ पे भी तुम्हारे पापा और मम्मी पापा भी खुशी खुशी आए थे। आज भी बेचारे इतने बुजुर्ग हैं, हमेशा मिलने आते थे, कभी भी मैंने नहीं देखा चार साल में कभी भी ये गई हो, है ना। जन्मदिन है तो भी बेचारे यहाँ पे उनकी बेटी के घर पे आके केक काटेंगे, ऐसा नहीं कि वो जाए वहाँ पे सरप्राइज दे। क्यों भाई ऐसा इतना भेदभाव क्यों? और, और तुम ये बोल रही हो कि भाई जनाब जो है उन्होंने पापा जब बीमार पड़े तब सब संभाल लिया। देखो बहुत अच्छी बात है, और मैं तो हमेशा कहती हूँ कि वो जैसा भी एक अच्छा बेटा ज़रूर है, बट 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 ये जो तुम बोल रही हो ना संभाला, उस वक्त तक जनाब को बड़े करने के पीछे, जनाब को लायक बनाने के पीछे जनाब ने खुद बोला था कि उनके पास उसके पापा इतने लायक नहीं थे, उतने पैसे नहीं होते थे क्योंकि कम तनख्वाह थी, फिर भी उनके पापा के पास आखिरी पाँच हज़ार बचे थे, उसने अपने बेटे को दे दिए कि जा तुझे जो करना है वो कर अच्छे से। गरीब होने के बावजूद अच्छी खासी उसको बाइक दिलाई थी जो उसको पसंद की थी, दोनों को अच्छी कॉलेज में पढ़वाया इतनी कम तनख्वाह होने के बावजूद भी। उस पिता को तुम ये बोलकर बोल रही हो कि भाई फ़र्ज़ निभाया है, ये किया है, वो किया है। अरे भाई वो भालू बोले तो ठीक है, जनाब बोले तो भी ठीक है क्योंकि उसने किया है। तुम क्यों भाई इतना ये गुणगान गा रही हो, मुझे समझ नहीं आता। और तुम तो आखिरी इंसान होनी चाहिए ये सब बोलने वाली, जिसको जो खुद अपने पिता को इतना ज़्यादा डिसरिस्पेक्ट करती है, थोड़ी सी भी उसके पिता की या माँ की वैल्यू नहीं करती है, वो गुणगान गा, गाएगी। भाई तुम लेक्चर किस बिना पे दे रही हो जब तुमने खुद ने स्टडी नहीं किया तो तुम सिखा क्या रही हो लोगों को? हाँ, माँ बाप जो है बच्चों को पढ़ा लिखा कर बड़ा कर बड़ा करते, काबिल बनाते ताकि वो आगे बढ़ पाए, है ना। सही रास्ता गलत चुनना, गलत रास्ता चुनना बच्चे पे डिपेंड करता है, लेकिन लायक बनाने के पीछे सबसे बड़ा हाथ तो उसके पिता का है ना। जनाब को उस लायक ही उसके पिता ने बनाया।
जनाब को बचपन में काम नहीं करना पड़ता था क्योंकि जैसा भी था जो भी था उसके पिताजी कमा रहे थे। बचपन में उनको उन पे प्रेशर नहीं था बाकी बच्चों पे जो होता है जितना, है ना। लेकिन फिर भी उनको तो एकदम ऐसा कर दिया कि वो कुछ नहीं है भाई, जनाब ने ही सब कुछ किया भाई। जनाब ने एक वक्त के बाद किया है, जब उसके पिता को स्ट्रोक आया उसके बाद, है ना, तब तक तो उसके पिता ने किया था सब कुछ ना। और भालू चाहे लाख बुरी सही, उसके लिए, उसके पिता के लिए सबसे बड़ी डिसरिस्पेक्ट है कि उसके होते हुए, उसके जिंदा होते हुए भी जो है ऐसा बोला जाता है कि फर्ज निभाया, ये निभाया, वो निभाया। और ये कौन बोल रहा है? बहू, बहू ज्ञान दे रही है आकर कि भाई ऐसा था वैसा था। भाई उसको बोलने दो, वो बोलेगी अगर उसको फील हो रहा है, वरना वो तो है ही ungrateful. बट तुम क्यों इतना भाषणबाजी कर रही हो? ये ये क्या स्पोक पर्सन बने बैठी हो? कुछ भी मतलब मेरे जनाब ये मेरे वो पापा के लिए कुछ एक शब्द नहीं, जनाब के पिता के लिए एक शब्द नहीं कि जनाब को आपने काबिल बनाया है ना। इसको अकल होती बोलने के तो यही बोलते थे कि जनाब को काबिल बनाया, जनाब को उस वक्त जो है उन्होंने उन पे भार नहीं आने दिया, प्रेशर नहीं आने दिया, उनको भाई बोला कि भाई जाओ तुझे जो करना है करना, मैं हूँ, है ना। तो जनाब के पा, पापा के लिए एक शब्द नहीं निकला इस औरत के मुंह से, ना ही खुद के पापा के लिए, बस जनाब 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 ये जनाब वो जनाब फलाना ढलाना ढिकाना। जनाब को खुद को सेकेंड हैंड एम्बेरसमेंट फील हो रही थी, है ना। जनाब वो जो है क्रिंज सी वो टोपी पहनी थी कॉपी पेस्ट, वो जनाब बोले निकालो निकालो, और बच्चे को भी अच्छा नहीं लग रहा था कि क्रिंज आपा, बच्चा भी रो रहा था, क्रैंकी हो रहा था कि निकाल भाई ये क्या नौटंकी है, लेकिन इसकी नौटंकी खत्म नहीं होने का नाम ले रही है भाई। अच्छा, उसके बाद बारी थी नान की, तो नान के भी जनाब को पिता समान, देखो गार्जियन है नान के, और इस बात को हम डिनाई नहीं कर सकते। देखो भालू को तो उसके पिता ने बड़ा किया था, सब कुछ किया था, एक वक्त के बाद जनाब ने संभाला, लेकिन नान के केस में क्या है पता है, जब मात्र वो दो साल का था तब से ही ये लोग जो है उसको संभाल रहे हैं, मतलब आज होगा सोलह साल का, तो उनको पढ़ा लिखा कर बड़ा किया इन्हीं लोगों ने, सबने, जनाब ने, उसकी माँ ने, उसके पिताजी ने, सब ने। तो भाई वो होता है ना कि भाई जन्म देने वाले से बड़ा पालने वाला होता है, तो वो है। और दूसरी बात, अगर आपने नोटिस किया होगा कि भाई कुछ भी त्योहार होता है, सेम जैसे शर्मिली जयवसम की बहन है, गरीब बोल के हम ये नहीं कर सकते। अब देखो अपने खुद के बच्चे होते तो इंसान एक जोड़ी कपड़ा उनको दिलाते हैं कि भाई त्योहार है, एक जोड़ी में अपने बच्चे को दिला देते, अपनी बच्ची को दिला देते, कभी नहीं। पेटी खाला या उनके हस्बैंड की तरफ से कभी भी आपको नहीं दिखेगा उन्होंने बच्चों को एक जोड़ी कपड़े तक दिलाए। त्योहार हो चाहे कुछ भी हो, जन्मदिन हो, यही लोग सब कुछ करते हैं। तो भाई उसका बॉन्ड तो ऑब्वियसली उसके फादर के साथ नहीं बनेगा, और वो जो फील होगा बाप बेटे वाला जो बॉन्ड होगा जेन्युइन, वो नहीं दिखेगा, क्योंकि भाई कभी रहे ही नहीं है, तो कैसे वो जो है फील हो आएगा नेचुरली। हाँ, वो फिर कमेंट पढ़ने के बाद भालू पीने सिखाया होगा तो चले गए चले गए चले गए, बट वो नहीं आएगा, आ ही नहीं सकता नेचुरली। और इस सब में हम उसको ब्लेम नहीं कर सकते कि वो ऐसा क्यों बिहेव कर, कर रहा है। इस सब में गलती उसके पेरेंट्स की है कि उसने अपने दो साल के बच्चे की जिम्मेदारी किसी और पे थोप दी। हाँ, उन्होंने उन्होंने भाई एक्सेप्ट कर ली, उन्होंने जो भी हुई तो उनका बड़प्पन ही एक तरीके का कि भाई वो गार्जियन बने और उन्होंने जिम्मेदारी ली। बट ये लोग भी यहाँ पे रह के वहाँ पे जैसे गाड़ी चलाते हैं, यहाँ पे भी वॉचमैन की भी अगर ड्यूटी करते हैं तो भी जो है अगर दस पंद्रह घंटे करते तो बीस हज़ार आराम से कमाते थे। तो घर लेकर रेंट पे रह सकते थे इजीली लेकिन नहीं, उन्होंने अपनी हाथ जो है खड़े कर दिए खुद के बच्चों की ज़िम्मेदारी से। तो नान को या तो पिज़्ज़ा को नहीं इस बात के लिए ब्लेम कर सकते कि उन दोनों का कोई बॉन्ड नहीं उसके माता पिता के, उसके माता पिता खुद जिम्मेदार है ये सब चीज़ों के लिए। अब रेडी रहना भालू अप्पी के ब्लॉग के लिए, दमदार ब्लॉग होगा जहाँ पर पापा ibrahim को भी बैठाएगी और अम्मी को देखना शॉपिंग कराने लेकर जाएगी, क्योंकि भाई भाभी को शेड करना है भाई फ्रेंड्स भाई भाभी को शेड करना है। और अगर कल आया तो नहीं करेगी, क्योंकि सुन लेगी फिर वो ऐसा नहीं करती, जो सुनती है ना उसका ऑपोजिट करती है। फ्रेंड्सो ऐसी बात नहीं है, आप गुटकू को ऐसा कुछ मत बोला करो। उन्होंने हमारे रिचार्ज किया था फ्रेंड्सू, मतलब हमारे फ़ोन का रिचार्ज किया था फ्रेंड्सू। भाई भाभी तो करते थे लेकिन इतना नहीं करते थे, हमें ऑटो के पैसे गुटकू देते थे। तो फ्रेंड्सू हम इतना कुछ करते थे तो हम अपने प्यारू गुटकू को क्यों ऐसा ना बोले? आप क्यों उनको ऐसा बोलते हो? वो तो बहुत प्यारू है बेचारे। अब देखिए मेरे पैसे यूज़ करते हैं उसके लिए तो मैं सुना देती ऑफ कैमरा, लेकिन इतने बुरे नहीं है फ्रेंड्सू, जैसे मैं जो बोलूँ वहाँ हमारे पीछे पीछे धूम हिलाते आते। तो फ्रेंड्सू इतने अच्छे शोहर है तो आप क्यों बोलते हो, क्यों तुले हुए हो ये सब करने के लिए? फिर उनके जो है मम्मी पापा देख लेते हैं ये सब वीडियो देख के, फिर अम्मा पापा गुस्सा होते हैं और फिर जो है उनको कुछ ना कुछ बोलते हैं, फिर वो मौत आ जाने लगता है। तो हमें वापस से जो है गूगल पे करके आ, महीने में पच्चीस बार तो हमें गूगल पे करके उनको खींच के लाना पड़ता है स्टेशन से। तो क्यों हमारे पैसे जो है बर्बाद कराने पे तुले हो? प्यारू बात नहीं है। टाटू। चलिए जी, फिलहाल लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट पॉडकास्ट में। अपना ध्यान रखिएगा, बाय।